हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप सभी को top five best phone under seven thousand rupees बताऊंगा। और जितने भी phone बता रहा हूं दोस्तों, इनकी जो प्राइस है आपको सिक्स थाउजेंड से लेकर सेवन थाउजेंड के बीच में देखने को मिल जाएगी। और इसमें आपको जो फीचर देखने को मिलेंगे दोस्तों बहुत ही बढ़िया देखने को मिल जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, इसमें आपको जो डिस्प्ले देखने को मिलेगी बहुत ही बढ़िया देखने को मिल जाएगी। जो कैमरा देखने को मिलेगा वो भी आपको बहुत ही बढ़िया देखने को मिल जाएगा। एक गेमिंग प्रोसेसर देखने को मिल जाएगा जिसमें आप अच्छी खासी गेमिंग कर सकते हैं। बिग बैटरी देखने को मिल जाएगी। तो सब कुछ बहुत ही बढ़िया देखने को मिल जाएगा। और दोस्तों अगर आपका बजट पाँच हज़ार से लेकर छः हज़ार रुपये तक है और उस बजट में आप एक best phone लेना चाहते हैं और जानना चाहते हैं कौन से best phone देखने को मिल जाते हैं, तो उसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया है, आपको यहाँ पे आई बटन में मिल जाएगा, आप वहाँ से भी जाके देख सकते हैं। और आज की इस वीडियो में जितने भी phone बता रहा हूँ दोस्तों, इन सारे फोन्स की लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, तो आप वहाँ से भी जाके परचेस कर सकते हैं या इसके बारे में और भी जानना चाहते हैं तो वहाँ से जाके जान सकते हैं। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं और जान लेते हैं कौन से टॉप फाइव best phone है जो आज की इस लिस्ट में आते हैं। तो अब बात करते हैं दोस्तों आज के इसमें जो पांचवें नंबर पर phone आता है, तो अगर इस प्राइस रेंज पे आप एक best camera phone लेना चाहते हैं तब आप इसको ले सकते हैं दोस्तों। और ये phone है आईटेल की तरफ से आईटेल विजन टू। अब इसके स्पेसिफिकेशन की बात करें तो इसमें आपको सिक्स पॉइंट सिक्स इंच की H D plus I P S dot display देखने को मिल जाती है, जिसमें आपको one point six gigahertz octa core processor, Android ten Go edition operating system, चार हजार एम एच की battery, thirteen megapixel triple rear camera और एट मेगापिक्सल सेल्फी। और इसमें आपको dual SIM four G VoLTE connectivity, dedicated micro S D card slot और सिक्योरिटी के लिए इसमें आपको rear mounted fingerprint sensor plus face unlock जैसे सिक्योरिटी सिस्टम भी मिल जाते हैं। प्राइस की बात करें तो आपको two G B thirty two G B storage वाला जो वेरिएंट है आपको six thousand nine hundred ninety nine rupees में देखने को मिल जाता है। तो अब बात करते हैं दोस्तों इस phone के प्रोज एंड कॉन्स की। इसमें आपको जो डिस्प्ले देखने को मिलती है बहुत ही बढ़िया देखने को मिलती है। जो कैमरा देखने को मिलता है दोस्तों वो आपको बहुत ही बढ़िया देखने को मिलता है, चाहे इसके रियर कैमरे की बात करें चाहे फ्रंट कैमरे की बात करें। और इसमें आपको दोस्तों रियर माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर भी देखने को मिल जाता है, फेस अनलॉक भी देखने को मिलता है। तो अगर आप एक फिंगरप्रिंट सेंसर वाला phone लेना चाहते हैं तब भी आप इसको ले सकते हैं दोस्तों, बहुत ही बढ़िया देखने को मिलती है। जो बैटरी देखने को मिलती है वो भी आपको ठीक ठाक देखने को मिलती है। लेकिन दोस्तों इसमें आपको जो प्रोसेसर देखने को मिलता है, आप इसमें नॉर्मल गेमिंग कर सकते हैं दोस्तों, हैवी गेमिंग नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पे प्रोसेसर आपको एवरेज देखने को मिलता है। ओवरऑल दोस्तों phone बहुत ही बढ़िया आपको ये देखने को मिल जाता है। तो अब बात करते हैं दोस्तों आज के इसमें जो चौथे नंबर पे phone आता है ये भी आपको बहुत ही बढ़िया देखने को मिल जाता है, जिसमें आपको डिस्प्ले भी अच्छी देखने को मिल जाती है, कैमरा भी अच्छा देखने को मिल जाता है, प्रोसेसर भी आपको ठीक ठाक देखने को मिल जाता है। और वो phone है टेक्नो की तरफ से टेक्नो पॉप फाइव लाइट। अब इसके स्पेसिफिकेशन की बात करें तो इसमें आपको सिक्स पॉइंट फाइव टू inch की H D plus dot display देखने को मिल जाती है, जिसमें आपको मीडियाटेक का Helio A twenty two quad core processor, H I O S seven point six based on Android eleven operating system, पाँच हज़ार एम एच की एक big battery, eight megapixel dual rear camera, five megapixel selfie. और इसमें आपको डस्ट एंड स्लैश रेजिस्टेंस भी देखने को मिल जाता है, जिसमें आपको I P x to की रेटिंग भी देखने को मिल जाती है। और सिक्योरिटी के लिए इसमें आपको सिर्फ फेस अनलॉक ही देखने को मिलता है। प्राइस की बात करें तो आपको two G B thirty two G B storage वाला जो वेरिएंट है आपको six thousand five hundred ninety nine rupees में देखने को मिल जाता है। तो अब बात करते हैं दोस्तों इस phone के प्रोज एंड कॉन्स की। इसमें आपको जो डिस्प्ले देखने को मिलती है बहुत ही बढ़िया देखने को मिल जाती है। जो प्रोसेसर देखने को मिलता है वो भी आपको यहाँ पे ठीक ठाक देखने को मिल जाता है, जिसमें आप नॉर्मल गेमिंग कर सकते हैं दोस्तों, हैवी गेमिंग नहीं कर पाएंगे, लेकिन यहाँ पे अच्छा प्रोसेसर आपको देखने को मिल जाता है। लेकिन दोस्तों जो बैटरी देखने को मिलती है आपको बहुत ही बढ़िया बैटरी देखने को मिलती है, जिसमें आपको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी देखने को मिलती है। उसी के साथ में दोस्तों इसमें आपको डस्ट एंड स्लैश रेजिस्टेंस भी देखने को मिल जाता है। और इसमें आपको जो कैमरा देखने को मिलता है दोस्तों वो भी आपको बहुत ही बढ़िया देखने को मिल जाता है। लेकिन दोस्तों इसमें आपको सिर्फ फेस अनलॉक ही देखने को मिलता है, फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को नहीं मिलता है। ओवरऑल दोस्तों इस प्राइस रेंज पे ये भी phone आपको बहुत ही बढ़िया देखने को मिल जाता है।
तो अब बात करते हैं दोस्तों आज के इसमें जो तीसरे नंबर पे phone आता है, तो अगर इस प्राइस रेंज पे आप एक best ऑलराउंडर phone लेना चाहते हैं तब आप इसको ले सकते हैं दोस्तों। और ये phone है लावा की तरफ से लावा एक्स टू। अब इसके स्पेसिफिकेशन की बात करें तो इसमें आपको सिक्स पॉइंट फाइव इंच की H D plus I P S notch display देखने को मिल जाती है, जिसमें आपको MediaTek Helio A twenty five octa core processor, stock Android eleven Go edition operating system, पाँच हज़ार एम एच की एक big battery, eight megapixel dual rear camera, five megapixel selfie. और इसमें आपको डेडिकेटेड सिम स्लॉट भी देखने को मिल जाता है और सिक्योरिटी के लिए rear mounted fingerprint sensor plus face unlock जैसे सिक्योरिटी सिस्टम भी मिल जाते हैं। प्राइस की बात करें तो आपको two G B thirty two G B storage वाला जो वेरिएंट है आपको six thousand five hundred rupees में देखने को मिल जाता है। ओवरऑल बात करें दोस्तों इस phone के प्रोज एंड कॉन्स की, तो इसमें आपको जो डिस्प्ले देखने को मिलती है, जो प्रोसेसर देखने को मिलता है, जो कैमरा देखने को मिलता है, जो बैटरी देखने को मिलती है, सब कुछ आपको बहुत ही बढ़िया देखने को मिल जाता है। और उसी के साथ में दोस्तों इसमें आपको रियर माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर भी देखने को मिल जाता है और फेस अनलॉक जैसे सिक्योरिटी सिस्टम देखने को मिल जाते हैं। तो इस प्राइस रेंज पे दोस्तों आपको एक best ऑलराउंडर phone देखने को मिल जाता है। इसमें आपको डेडिकेटेड सिम स्लॉट भी देखने को मिल जाता है। तो बहुत ही बढ़िया इस प्राइस रेंज पे phone आपको देखने को मिल जाता है। तो अब बात करते हैं दोस्तों आज के इसमें जो दूसरे नंबर पे phone आता है, तो अगर आप इस प्राइस रेंज पे एक वैल्यू फॉर मनी phone लेना चाहते हैं तब आप इसको ले सकते हैं दोस्तों। और यह है रियलमी की तरफ से Realme Narzo fifty आई। अब इसके स्पेसिफिकेशन की बात करें तो इसमें आपको सिक्स पॉइंट फाइव इंच की एच डी प्लस डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, जिसमें आपको यूनिसॉक का S C nine eight six three A one point six gigahertz octa core processor, Realme U I based on Android eleven operating system, पाँच हज़ार एम एच की battery, eight megapixel rear camera, five megapixel selfie. और इसमें आपको डेडिकेटेड सिम स्लॉट भी देखने को मिल जाता है। सिक्योरिटी के लिए इसमें आपको सिर्फ फेस अनलॉक ही देखने को मिलता है। प्राइस की बात करें तो आपको two G B thirty two G B storage वाला जो वेरिएंट है आपको सेवन थाउजेंड रुपीज में देखने को मिल जाता है। तो अब बात करते हैं दोस्तों इस phone के प्रोज एंड कॉन्स की, तो इसमें आपको जो डिस्प्ले देखने को मिलती है, जो प्रोसेसर देखने को मिलता है, जो कैमरा देखने को मिलता है, जो बैटरी देखने को मिलती है, वो सब कुछ आपको बहुत ही बढ़िया देखने को मिलता है। जहाँ दोस्तों इसमें आपको यूनिसॉक का प्रोसेसर देखने को मिलता है, लेकिन प्रोसेसर आपको बहुत ही बढ़िया देखने को मिल जाता है, जिसमें आप अच्छी खासी गेमिंग वगैरह भी कर सकते हैं। उसी के साथ में दोस्तों इसमें आपको डेडिकेटेड सिम स्लॉट भी देखने को मिलता है, लेकिन दोस्तों इसमें भी आपको सिर्फ फेस अनलॉक ही देखने को मिलता है, फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को नहीं मिलता है। ओवरऑल दोस्तों ये भी आपको बहुत ही बढ़िया रियलमी की तरफ से phone देखने को मिल जाता है। तो अब बात करते हैं दोस्तों आज के इसमें जो नंबर एक पे phone आता है आपको Xiaomi की तरफ से देखने को मिल जाता है। इसमें आपको जितने भी फीचर देखने को मिलते हैं दोस्तों बहुत ही बढ़िया देखने को मिल जाता है। phone आपको टॉप नॉच देखने को मिलता है इस प्राइस रेंज पे। और ये phone है Redmi nine A Sport। इसके स्पेसिफिकेशन की बात करते हैं तो इसमें आपको six point five three inch की H D plus I P S display देखने को मिल जाती है, जिसमें आपको MediaTek Helio G twenty five octa core processor, M I U I twelve based on Android ten operating system, पाँच हज़ार एम एच की battery, ten watt fast charging, thirteen megapixel dual rear camera, five megapixel selfie. इसमें आपको डस्ट एंड स्लैश प्रोटेक्शन भी देखने को मिल जाता है। इसमें आपको डेडिकेटेड सिम स्लॉट भी देखने को मिल जाता है। और सिक्योरिटी के लिए इसमें आपको सिर्फ फेस अनलॉक ही देखने को मिलता है। प्राइस की बात करें तो आपको two G B thirty two G B storage वाला जो वेरिएंट है आपको six thousand nine hundred ninety nine rupees में देखने को मिल जाता है। तो अब बात करते हैं दोस्तों इस phone के प्रोज एंड कॉन्स की, तो इसमें आपको जो डिस्प्ले देखने को मिलती है, जो प्रोसेसर देखने को मिलता है, जो कैमरा देखने को मिलता है, जो बैटरी देखने को मिलती है, सब कुछ आपको एकदम टॉप नॉच देखने को मिल जाता है दोस्तों। बहुत ही बढ़िया phone आपको देखने को मिल जाता है Xiaomi की तरफ से। या दोस्तों लेकिन इसमें भी आपको फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को नहीं मिलता है, सिर्फ फेस अनलॉक ही देखने को मिलता है। लेकिन इसमें आपको डेडिकेटेड सिम स्लॉट भी देखने को मिल जाता है और डस्ट एंड स्लैश प्रोटेक्शन भी देखने को मिल जाता है। बहुत ही बढ़िया phone आपको देखने को मिल जाता है इस प्राइस रेंज पे।
तो दोस्तों ये थे आज के top five best phone under seven thousand rupees. तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी नीचे कमेंट में जरूर बताना, और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, और चैनल पर नए हो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। Thank you दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए।